नमस्ते and welcome to my cooking blog. आज बेंगलोर में काफ़ी दिनों के बाद में बहुत ही अच्छी बारिश हुई थी, बहुत ही प्यारा मौसम हो गया था। तो सोचा कुछ बढ़िया सा शाम के लिए कुछ चटपटा और टेस्टी बनाए, लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि क्या बनाए। तो मैं किचन में आई, वहाँ पर मैंने ड्रॉर देखी तो लगभग प्याज और आलू तो रखे थे, लेकिन प्याज के पकौड़े तो कॉमन थे। तो मैंने सोचा चलिए आलू से ही कुछ बना लेते हैं। तो यहाँ पर चार से पाँच आलू रखे थे, लेकिन मैं सिर्फ तीन ही आलूओं का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर तीन आलू जैसे तैसे थे, मतलब मैंने वैसे ही कट कर दिए। अगर आप ये रेसिपी बना रहे हैं ना तो बढ़िया एकदम फ्रेश और बड़े-बड़े आलूओं का इस्तेमाल कीजिए, और भी अच्छा लगेगा। तो इनको अच्छी तरीके से पील कर लेंगे, अच्छी तरीके से छील लेंगे, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी छिलका ना रह जाए। तो आप लोग से गुजारिश है कि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और आप किस शहर से इसको देख रहे हैं मुझे ज़रूर से बताइए। तो यहाँ पर आलू अच्छे से छिल गए हैं, साथ में मैंने एक बर्तन में पानी भी ले लिया है। अब हम आलूओं को जो बॉटम और हाफ पार्ट होता है ना ऊपर नीचे का, उसको हम कट कर देंगे, जिससे कि जो हमारी साइज़ है ना, शेप है, वो अच्छे से आ जाए। तो कट कर देंगे और उसको आप सब्जियों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से हम लोग फ्रेंच फ्राइज के जैसे लंबे लंबे और थोड़े से मोटे हम लोग टुकड़े कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा साइज़ और शेप में नहीं जाएंगे। और सारे टुकड़ों को हम पानी में ऐड कर देंगे, जिससे कि जो आलू का स्टार्च होगा ना वो अलग हो जाएगा और आलू हमारे काले नहीं होंगे। तो इस बहाने आलू धुल भी जाएंगे। तो ये देखिए, बस हम पानी को स्ट्रेन कर देंगे, मतलब मैं जो आलू में पानी है ना उसको अलग कर देंगे। यहाँ पर एक पतीले में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, जो कि अच्छे तरीके से बॉयल हो गया है। तो बॉयल आने के बाद में हम गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देंगे और जो भी हमने आलू के स्लाइसेस कट करके रखे थे ना उसको डाल देंगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे, जिससे कि इसमें जल्दी से उबाल आने लग जाए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, मतलब हाफ टेबल हाफ टी स्पून के लगभग। और अगर आपके पास में विनेगर है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी डाल सकते हैं। मिला देंगे और इसको तीन से चार मिनट ही आप पकने दें। ज़्यादा ओवर कुक ना करें, वरना आलू जो है ना बहुत जल्दी पक जाएंगे और फिर उनमें जो क्रिस्पीनेस है ना नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पर पाँच मिनट कंप्लीट हो गए थे, तो हम आलूओं को निकाल लेते हैं। और आलू मैंने यहाँ पर एक मिनट थोड़ा सा ज़्यादा ही कुक हो गया था, लेकिन अगर आप कुक कर रहे हैं तो तीन से चार मिनट ही कीजिए, ज़्यादा मत कीजिए। तो इनको निकाल लेंगे अच्छे तरीके से एक बर्तन में और इनको आराम से ठंडा हो जाने देंगे। जब ये आलू अच्छे से ठंडे हो जाएं तभी आप आगे के प्रोसेस को कीजिए। और आलूओं को हो सके तो थोड़ा सा अलग-अलग करके रखेंगे, जिससे कि ये चिपके नहीं और जल्दी से ठंडे हो जाएं। तो आपके यहाँ पर मौसम, मौसम कैसा चल रहा है आप मुझे ज़रूर से बताइए। जब तक आलू हमारे ठंडे हो रहे हैं तो यहाँ पर हम एक बॉयल लेंगे। बॉल में अब हम अपनी स्लरी बनाएंगे, मतलब बैटर बनाएंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
तो हम लेंगे इसमें तीन से चार बड़े चम्मच के लगभग कॉर्नफ्लोर या फिर आधी कटोरी के लगभग कॉर्नफ्लोर लेंगे। जितना कॉर्नफ्लोर लेंगे उतना ही हम मैदा लेंगे, मतलब आधी कटोरी कॉर्नफ्लोर लिया था, आधी कटोरी मैदा लिया था। तो आप आलू के हिसाब से स्लरी को बना सकते हैं। वैसे मेरी यहाँ पे स्लरी थोड़ी सी ज़्यादा बन गई थी, तो अगर आप तीन आलूओं में थोड़ी सी और स्लरी को कम कर सकते हैं। थोड़ा सा काली मिर्च डालेंगे, एक पिंच डालेंगे बेकिंग सोडा या फिर एक चौथाई चम्मच, आधा छोटा चम्मच के लगभग नमक ऐड करेंगे और बस इन सबको अच्छी तरीके से मिला देंगे, जिससे कि जो भी थोड़ी बहुत गुठलियाँ रही होंगी वो हट जाएंगी और नमक वगैरह जो भी हमने ऐड किया है अच्छे तरीके से मिल जाएगा। तो स्लरी बनाते समय आप थोड़ा सा ध्यान रखें, सारी चीज़ें एक साथ मेज़रमेंट में होगा ना तो अच्छा होगा। साथ ही मैंने यहाँ पर लिया एकदम ठंडा पानी, चिल्ड वाला, फ्रीज़र से निकाल के, ठंडा था एकदम, और इसको धीरे धीरे डालेंगे और धीरे धीरे इसको मिक्स करते जाएंगे, जिससे कि इसमें गुठलियाँ ना पड़े, बिल्कुल भी लम्स ना हो। और आप देखिए इसका सेमी थिक हम बैटर तैयार करेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, एकदम सेमी थिक। तो यहाँ पर मेरा कैमरा ऑफ हो गया था, तो अब मैं बता देती हूँ कि यहाँ पर मैंने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। साथ ही मैंने स्लरी में पाँच से सात आलू के जो पीसेस थे उनको डाल लिया था। अच्छे से डिप कर लेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे। तो कढ़ाई का जो ऑयल है ना वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए या फिर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा गर्म ही रखें और गैस का फ्लेम मीडियम लो रखें और मीडियम लो में हम इनको पकने देंगे। सारे आलू है ना जो इस तरीके से हम स्लरी में डिप करके डाल देंगे। हो सके तो इनको थोड़े थोड़े ही करके डालिए, बहुत सारा एक साथ नहीं डालिए। तो मैंने टोटल ये जो आलू है ना तीन बैच में तैयार किए थे, मतलब कि जो तीन बैचेस हैं उनमें मैंने इनको फ्राई किया था। तो लगभग इनको दो से तीन मिनट ही फ्राई करना है, क्योंकि अभी हम इसको हाफ फ्राई करेंगे, मतलब सिर्फ गोल्डन ब्राउन तक ही फ्राई करेंगे। और जब ये सारे एक साथ फ्राई हो जाएंगे, थोड़े से ठंडे हो जाएंगे, तो हम इनको वापस से डीप फ्राई करेंगे, मतलब कि दूसरी बार भी हम इनको फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो हमने इनको निकाल लिया है। यहाँ पर दूसरे से तीसरा बैच भी हमारा बनकर तैयार हो गया था। तो आप देख सकते हैं इनका कलर बिल्कुल लाइट है। गैस का फ्लेम अभी आप लो ही रखें और अब हम तेल को बहुत अच्छे तरीके से फिर से गर्म हो जाने देंगे। ये देखिए इस तरीके से बबल्स आने लगे हैं गैस में, सॉरी तेल में। तो ये बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो गया है और जो हमारे फ्रेंच फ्राइज़ थे उनको हम वापस से एक बार डाल देंगे और एक से दो मिनट, बस एक से दो मिनट हम इनको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे, जिससे क्या है कि इनमें थोड़ा सा कलर और अच्छे से चढ़ जाएगा, ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इनमें जो बबल्स आ रहे हैं तेल में, ये अपने आप ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब हम इनको निकाल देंगे टिश्यू पेपर में और इनको आराम से ठंडा हो जाने देंगे। बच्चे इनको ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि फ्रेंच फ्राइज़ बन गए हैं, इनमें हमें कुछ भी प्रिजर्वेटिव या कुछ भी ऐसा नहीं डाला है जिससे ये नुकसान करे। तो अगर आपको तेल ज़्यादा लगता है तो थोड़ा सा सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। इनको निकाल लेंगे और एक किनारे रख देंगे। अब ये देखिए थोड़े से ठंडे हो गए थे तो इनका जो टिश्यू पेपर है वो हम हटा देंगे, मतलब तेल ऑलरेडी इसमें जा चुका है। और मैं आपको इसकी कुरकुराहट देखती हूँ।
ये देखिए कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है, एकदम कुरकुरे बने हैं। तो बस इनको साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने सारी सब्जियाँ कट कर ली थी, शिमला मिर्च, प्याज थोड़े पतले पतले स्लाइसेस में, अदरक, लहसुन और थोड़ी सी हरी मिर्च। यहाँ पर मैं स्प्रिंग अनियन कट कर रही हूँ। तो स्प्रिंग अनियन की जो अनियन होती है ना, बहुत प्यारी सी छोटी सी होती है। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। बस इनको भी कट कर लेंगे। और जो स्प्रिंग ऑनियन है ना, उसको हम बाद में कट कर लेंगे क्योंकि थोड़ा सा सुंदर सा दिखे, टेस्ट अच्छा आए, कलर अच्छा आए तो बाद में ऐड करेंगे। तो चलिए फिर अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून के लगभग तेल ऐड किया है। तेल को अच्छे तरीके से गर्म हो जाने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारा लहसुन जो हमने कट करके रखा हुआ था। थोड़ा सा अदरक ऐड करेंगे। याद रहे गैस का फ्लेम अभी हम लो ही रखेंगे और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसको कुछ सेकंड्स के लिए तीनों को भून लेंगे। तो आप इसको तुरंत से बना सकते हैं क्योंकि मौसम तो अभी अप्स एंड डाउन हो रहा है। कहीं कहीं बहुत ज़्यादा गर्मी है कहीं कहीं बहुत बारिश भी होने लगी है। तो आपके यहाँ कैसा मौसम है उस हिसाब से आप इसको रेडी कर सकते हैं। और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आता है। तो अब हम डाल देंगे इसमें चिली गार्लिक सॉस, साथ में केचप ऐड करेंगे दो से तीन बड़े चम्मच के लगभग, सोया सॉस ऐड करेंगे। जो भी सॉसेस आपके पास में रखे हुए हैं वो डाल सकते हैं। शेजवान भी आप इधर पे डाल सकते हैं। दो से तीन टेबल स्पून के लगभग मैंने शहद ऐड किया है। गैस का फ्लेम लो रखा है और थोड़ा सा स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे। याद रहे नमक हमने बाकी चीज़ों में भी ऐड किया है और सॉसेस में भी काफ़ी नमक होता है, तो संभल के ऐड करें। इनको अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब हम पतले पतले स्लाइसेस में जो हमने प्याज और शिमला मिर्च काट के रखी थी उसको भी डाल देंगे और इन सब्जियों को सिर्फ एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो बच्चों को ये बहुत अच्छा लगता है। रेस्टोरेंट में भी अक्सर हम लोग इसी की डिमांड करते हैं आजकल। तो घर पर भी आप इसको बनाइए छोटे मोटे ड्रिंक्स के साथ में, कोल्ड ड्रिंक्स के साथ में। बहुत ही अच्छा स्नैक्स है और ये झटपट से बनकर तैयार भी होता है। स्प्रिंग अनियन डाल देंगे और थोड़ा सा और मिला लेंगे और पका देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, मतलब कि बहुत ज़्यादा पानी आप ऐड नहीं करें, सिर्फ थोड़ा सा, मतलब कि कितना बोलें तो आधे कप, जो कप होता है ना चाय वाला, उतना भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें उबाल आ गया है तो दो चम्मच कॉर्नफ्लोर में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच के लगभग पानी ऐड किया है। इसको अच्छे से मिला देंगे, लम्स फ्री कर देंगे और इसी पानी में अब हम डाल देंगे, जिससे कि हमारी जो स्लरी है, जो हमारा बैटर है, वो अब गाढ़ा होता जाए। तो पानी मेरे से थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया था, आप इससे थोड़ा सा कम ही पानी डालें। मैं आपको जो गलतियाँ मुझसे हुई हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। अच्छे से मिलाते जाएंगे और अगर आपको थोड़ा सा मीठा कम लगता है तो थोड़ा सा शहद और डाल सकते हैं और थोड़ा सा आप सोया सॉस और डाल सकते हैं अगर आपको मार्केट जैसा कलर चाहिए। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर ही आप आलूओं को ऐड करें, वरना ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने लग जाएंगे। बस आप आलूओं को डालने के बाद में सिर्फ दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि जो सारे सॉसेस हैं ना आलू के अंदर अच्छे से आ जाए। और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया प्यारा टेक्सचर आया है।
इसमें मैंने कोई भी ऐसी लाल मिर्च वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया जो बच्चे नहीं खा सकते हैं। बस ऊपर से स्प्रिंग अनियन स्प्रिंकल स्प्रिंकल कर देंगे, सॉरी। और जो हमारी वाइट सीसम होती है ना, सीड्स जिसको हम तिल बोलते हैं, अच्छा सा रेस्टोरेंट स्टाइल अगर बनाना है तो इसको भी ऊपर से स्प्रिंकल कर सकते हैं। और लीजिए भाई, रेडी हो गया हमारा होममेड चिली पटेटो या फिर हनी चिली पोटैटो आप बोल सकते हैं इसको। तो बस इसको सर्व कर लेंगे और आप इसको किसी के साथ भी खा सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स के साथ में या फिर फ्रूटी के साथ में या फिर किसी भी जूस के साथ में आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो ये टेस्ट में काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो आप किस तरीके से बनाते हैं मुझे ज़रूर से बताइए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार था और इस मौसम में तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.